तो पिछले कुछ दिनों से आप एमबीए चाय वाला का नाम सुन रहे होंगे। सोशल मीडिया पर लगातार एमबीए चाय वाला छाया हुआ है और लगातार यूट्यूबर एमबीए चाय वाला को ट्रोल कर रहे हैं, बोल रहे हैं कि एमबीए चाय वाला लुटेरा निकला, एमबीए चाय वाले ने लोगों को लूट लिया, तमाम सारी चीजें वगैरह वगैरह। लेकिन आज हम आपको पूरी सच्चाई बताएंगे कि क्या वाकई में एमबीए चाय वाला गलत है, क्या वाकई में एमबीए चाय वाला ने किसी के साथ धोखाधड़ी की है, क्या वाकई में एमबीए चाय वाला प्रफुल्ल बिल्लोरे फ्रॉड आदमी है। पूरी सच्चाई सुनिएगा। ये विवाद शुरू होता है मध्य प्रदेश के इंदौर शहर से। इंदौर शहर में एमबीए चाय वाला पर कुछ लोग आरोप लगा देते हैं कि इन्होंने हमसे फ्रेंचाइजी का पैसा लिया, इन्होंने हमसे फर्नीचर का पैसा लिया, इन्होंने हमें दुकान चलाने की गारंटी दी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, हम बर्बाद हो गए। एमबीए चाय वाला की फ्रेंचाइजी लेकर के हम बर्बाद हो गए। एमबीए चाय वाला ने इस पर पलटवार भी किया। उसने कहा, प्रफुल्ल बिल्लोरे ने, कि भाई ऐसा कुछ भी नहीं है, हमने किसी भी तरह का धोखाधड़ी का माहौल या किसी भी तरह का धोखाधड़ी हमने नहीं की है, किसी के साथ भी नहीं की है। अब इन दोनों लोगों में से किसकी बात मानी जाए और किसकी बात नहीं मानी जाए? क्या वाकई में एमबीए चाय वाला सही है या फिर वो लोग सही है जो एमबीए चाय वाला पर आरोप लगा रहे हैं? तो ध्यान से सुनिएगा इस बात को। जब भी कोई व्यक्ति अपनी फ्रेंचाइजी को बेचता है, जब भी कोई व्यक्ति अपनी फ्रेंचाइजी को सेल करता है, अपने नाम को सेल करता है, अपने नाम की ब्रांचेस बनाता है, चाहे वो एमबीए चाय वाला हो या फिर चाय सुट्टा बार वाला हो या फिर अन्य कोई फ्रेंचाइजी हो, वो उस बात का पैसा लेता है और उस आउटलेट खोलने का भी पैसा लेता है। क्योंकि एमबीए चाय वाला आप केवल नाम खरीद करके एक टापरी में तो उसका ब्रांड नहीं रख सकते ना, तो वो आउटला-, आउटलेट से लेकर सब चीजों का वो पैसा लेता है, फर्नीचर का भी पैसा लेता है, तमाम पैसा वो लेता है और इस बात का लेता है कि आप हमारे नाम की फ्रेंचाइजी अब खोल सकते हैं, हमारे अकॉर्डिंग डिजाइन होगा, सब कुछ, तमाम सारी चीजें इसमें एग्रीमेंट पर जो है वो लिखी जाती है और एग्रीमेंट पर सिग्नेचर भी होते हैं दोनों पार्टियों के। अब इसमें सबसे बड़ी जो बात निकल कर आ रही है कि भैया हमारे आउटलेट चले ही नहीं, तो इसमें एमबीए चाय वाला क्या करेगा भाई? उसने दुकान चलाने की गारंटी थोड़ी दी है आपको, दुकान आपको ही चलाना पड़ेगी। उसने केवल सेल किया है अपना नाम, उसने सेल की है अपनी फ्रेंचाइजी का नाम, उसने एक ब्रांड बनाया है, उसने आउटलेट बना के आपको दिया है। वो थोड़ी आकर के चाय बेचने लगेगा आपके साथ। दुकान आपको चलाना है, वो आपका माइंडसेट बोलता है कि आप किस तरह से उस आउटलेट को रन करते हैं। और ऐसा तो है नहीं कि एमबीए चाय वाले ने ये बोला था कि 2 लाख रुपए मैं कमा के दूंगा। अगर ऐसा है तो ये बिल्कुल गलत है, ऐसा बोला ही नहीं होगा। कोई भी आउटलेट बेचने वाला ऐसा बोल ही नहीं सकता।
तो ये एमबीए चाय वाले पर लगातार जो लोग आरोप लगा रहे हैं, एक्सपोज एमबीए चाय वाला, ये जो बैनर लगा करके वीडियो बेच रहे हैं अपने, ये बिल्कुल गलत है और बिल्कुल फर्जी है। कोई भी व्यक्ति अगर फ्रेंचाइजी बेचता है तो केवल उसका नाम बेचता है, उसकी ब्रांच दूसरी जगह खुले और उसका नाम जो है आगे बढ़े, बड़े बड़े शहरों में एमबीए चाय वाला का के आउटलेट है और काफी सारे आउटलेट चल भी रहे हैं और अच्छे खासे चल रहे हैं, ऐसा नहीं है। कई सारे आउटलेट अच्छा खासा गल्ला उठाते हैं, लेकिन जो आउटलेट वाले अपना गल्ला पूरा नहीं उठा पा रहे हैं वो गलती उन आउटलेट वालों की है जिन्होंने एमबीए चाय वाला का नाम खरीदा है, उसकी फ्रेंचाइजी खरीदी है। चलाना आप लोगों को ही है। अब आप या तो ऑफर निकाले या फिर आउटलेट को और बेहतर करे या फिर लोकेशन उसकी ठीक ठाक से चुने कि वहां पर लोग आएंगे। अब आपने चाय सुट्टा बार के बगल में एमबीए चाय वाला खोल लिया, या एमबीए चाय वाला जो पहले से वहां बैठा हुआ था उसके बगल में नया चाय सुट्टा बार आप लेकर आ गए, तो भैया चलने के चांस तो कम होंगे ना। तो ये सारी चीजें हैं, ये सोचने वाली बात है। एमबीए चाय वाला की उसमें कोई गलती नहीं है, मैं उनका सपोर्ट करता हूं, प्रफुल्ल भाई का। प्रफुल्ल बिल्लोरे ने अपना नाम कमाया है और अपने काम से नाम कमाया है और उनके नाम को धूमिल करने की, बदनाम करने की पूरी कोशिश की जा रही है। और पुलिस ने एफआईआर शायद उनके ऊपर होगी या नहीं होगी ये तो अभी मुझे भी कंफर्म नहीं है, लेकिन एफआईआर हुई और जांच पड़ताल हुई तो इसमें एमबीए चाय वाला की कोई भी गलती नहीं निकलेगी, क्योंकि व्यक्ति जो बड़ा व्यक्ति होता है वो अपना ब्रांड बेचकर, अपना नाम बेचकर पैसा कमाता है और उसके बदले में उन्होंने एक फ्रेंचाइजी खोल के दी आपको, उसका नाम बकायदा एमबीए चाय वाला दुकान जो है वो पूरा उसने लिख करके अपना फ्रेंचाइजी वहां पर खोला, उसके बदले में आपसे फीस ली उसने, धर्म का पैसा नहीं लिया आप लोगों से। और यदि आप पैसा नहीं कमा पा रहे हैं तो वो गलती सामने वाले की नहीं है, वो गलती अप, अपनी है कि भैया अपने को सोचना चाहिए था कि इस नाम के साथ मैं पैसा कमा पाऊंगा कि नहीं कमा पाऊंगा। तो ये तमाम सारी चीजें। बाकी लोगों का कहना है कि भैया दुकान भी अगर वही चला के दे देगा तो फिर ये तो कल्याण ही हो जाएगा सर, मैं अपना स्वीट वाले बोल देंगे कि भैया दुकान भी हम ही चला लेंगे, बहुत सारी ब्रांचेज हैं। तो ये तमाम सारी चीज़ें हैं। बाकी ये एक्सपोज वाला जो मामला है मुझे तो बिल्कुल इसमें ठीक नहीं लगा, बाकी लोगों की मर्जी है, लोग करते रहे कि भाई मोटिवेशनल स्पीकर का काम करता है, आधा काम ध्यान पे देता है, आधा काम चाय पे देता है, तमाम सारी जो फर्जी की बातें जो लोग बोल रहे हैं बिल्कुल फर्जी है। आदमी मेहनत करके वहां तक पहुंचा है, आप में कुव्वत हो तो आप भी मेहनत करो वहां तक पहुंचो भाई, किसने मना किया है। तो ये तमाम सारी चीजें हैं। बाकी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, चैनल यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा। ये मामला इसलिए उठाया क्योंकि मध्य प्रदेश से जुड़ा हुआ था और हम म्हारो मध्य प्रदेश करके एक शो चलाते हैं, इसलिए हमने सोचा कि इस मामले को भी उठाना चाहिए।